नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। तो अगर आपका बजट बिल्कुल टाइट है और बिल्कुल ऐसा smartphone लेना चाहते हैं जिसकी स्क्रीन साइज बिल्कुल बड़ी हो, जिसका बैटरी भी बहुत ह्यूज हो और उसके अंदर में आपका स्क्रीन क्वालिटी भी अच्छी मिल जाए और उसके अंदर में आपको मतलब सारे मल्टीमीडिया फीचर्स को वो मिल जाए, जैसे स्क्रीन क्वालिटी भी अच्छी मिल जाए, आप सारे सोशल मीडिया अकाउंट को प्रॉपरली हैंडल कर सकें, कहीं लैगिंग भी ना हो, तो ऐसे smartphone की अगर प्राइस आठ हज़ार के नीचे नीचे मिल जाए तो क्या कहने। तो दोस्तों आपके लिए मैंने तीन फ़ोन निकाला है चुन के, तो उस तीनों फ़ोन में से मैं बताऊंगा कि एक फ़ोन कौन सा होगा आप सबके लिए बेस्ट, और वो आज सारा करेंगे कंपैरिजन और उस कंपैरिजन के हिसाब से बताऊंगा कि आपके लिए बेस्ट फ़ोन कौन सा होगा। तो सबसे पहला जो फ़ोन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है टेक्नो Spark 6 air. अभी हमने इसका अनबॉक्सिंग भी करा था, तो आप आई बटन मैंने दे दिया है, उस आई बटन में जाके इसका पूरा डिटेल रिव्यू दे सकते हैं, अनबॉक्सिंग दे सकते हैं। एक तो ये फ़ोन है और इसकी जो प्राइस है seven thousand nine hundred ninety nine rupees price है और दो जी बी रैम है, thirty two G B ROM है। और जो दूसरा फ़ोन है और ये है tecno spark go 2020 और इसकी प्राइस है 6,499 और इसका भी हमने अनबॉक्सिंग करा था, इसका डिटेल रिव्यू करा था, आई बटन मैंने दे दिया, उस आई बटन में आपको मिल जाएगा, तो आप जाके देखिए उस वीडियो को। तो ये इसकी प्राइस है 6,499, इसके अंदर में दो जी बी रैम है और थर्टी टू जी बी रोम है। और जो तीसरा फ़ोन है realme C11, इस फ़ोन का भी हमने करा था अनबॉक्सिंग और रिव्यू करा था, उसका भी आई बटन में दे दिया मैंने लिंक, तो आप जाइए और इसका भी इनिशियल रिव्यू और सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आज इस तीनों फ़ोन का करेंगे हम कंपैरिजन, और कंपैरिजन करेंगे डिज़ाइन एंड डिस्प्ले को लेके, फिर परफॉर्मेंस को लेके, फिर करेंगे कैमरा टेस्टिंग के हिसाब से, फिर करेंगे कि इसका बैटरी लेवल कैसा है, और फिर लास्ट में करेंगे कि वैल्यू फॉर मनी फ़ोन आपके लिए कौन सा हो सकता है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं आगे क्या क्या है। सबसे पहले बात कर लेते हैं डिज़ाइन और डिस्प्ले को लेके। तो टेक्नो Spark 6 air है, इसके अंदर में सबसे खास बात है कि 7 इंच की स्क्रीन साइज मिल जाती है, बहुत ही ह्यूज है। मतलब अगर आप मल्टीमीडिया के बिल्कुल आप फ़ैन हैं और आप बहुत सारी वीडियो देखते हैं या ऑनलाइन क्लासेस करते हैं या वेब सर्फिंग वेब डिजाइनिंग का काम करते हैं, तो मुझे लगता है कि 7 इंच की स्क्रीन साइज आपके लिए बहुत सूटेबल रहेगी। और जो tecno spark go 2020 है, इसके अंदर में 6.52 का इंच की स्क्रीन लगा है और realme C11 के अंदर में 6.5 इंच का स्क्रीन है, एच डी है। और इसमें क्या है कि आपको एल सी डी स्क्रीन मिल जाती है, लेकिन बाकी दोनों फ़ोन के अंदर में आपको मिल जाता है टी एफ टी। तो मैं कहूँगा डिज़ाइन एंड डिस्प्ले के मामले में थोड़ा सा realme C11 थोड़ा सा आगे है, उसका रीज़न है इसके जो पीछे का डिज़ाइन आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है और स्मूथ फीलिंग आती है, मैटी कलर डिज़ाइन है जैसा कि आपको दिख रहा है। और इसके अंदर में जो टेक्नो स्पार्क के जो दोनों फ़ोन है उसके अंदर में ग्लॉसी फिनिश डिज़ाइन है, दाग धब्बे थोड़ा सा ज़्यादा लग जाते हैं, अदरवाइज़ जो क्वालिटी ऑफ मटेरियल है बैक साइड में वो थोड़ी सी अच्छी नहीं है। लेकिन realme C11 के अगर कंपैरिजन में देखेंगे तो क्वालिटी realme C11 की बैक डिज़ाइन कवर अच्छी है और रियलमी का जो लोगो लगा हुआ है थोड़ा सा डिसेंट लगता है, और जो कैमरा की जो प्लेसमेंट है थोड़ा सा वो जो डिज़ाइन है स्क्वायर शेप में मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो डिज़ाइन और डिस्प्ले के मामले में मैं कहूँगा कि मुझे realme C11 थोड़ा सा बेटर लगता है, लेकिन अगर स्क्रीन क्वालिटी की बात करेंगे तो मुझे यहाँ पे टेक्नो स्पार्क 6 एयर थोड़ा सा बेटर नज़र आता है। दोस्तों अब बात करते हैं परफॉर्मेंस के लेके, तो मीडियाटेक हेलियो का प्रोसेसर लगा है तीनों फ़ोन के अंदर में, लेकिन c11 के अंदर में खास बात है कि उसके अंदर में आपको मिल जाता है ऑक्टा कोर प्रोसेसर। बाकी के जो दोनों फ़ोन है स्पार्क के उसके अंदर में मिल जाता है क्वाड कोर का प्रोसेसर। ये थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन एक्चुअल कंडीशन में मैंने जब टेस्ट किया, सारी चीज़ें देखी, तो मुझे लगता है कि realme C11 की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं है जितनी टेक्नो स्पार्क 6 एयर की है। I don't know, लेकिन मुझे जो लगता है कि उसका सबसे बड़ा कारण है कि जो उसका ऑपरेटिंग सिस्टम है थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया गया है टेक्नो स्पार्क 6 एयर का, उसकी वजह से ही ऐसा होता है। लेकिन पेपर पे देखेंगे तो realme C11 का प्रोसेसर आपको बहुत बड़ा दिखाई पड़ेगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। मैंने खुद भी सारी चीज़ें रन करा, मैंने वीडियो देखा, मतलब गेम भी खेला, मतलब मैं बहुत हेवी गेम नहीं खेला जानबूझ के, क्योंकि मैं ये जानता हूँ कि इस प्राइस टैग में कोई हेवी गेमिंग का ये ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि मल्टीमीडिया फ़ोन मैं मानता हूँ, तो इसलिए मैंने हेवी गेम नहीं खेला। लेकिन जो नॉर्मल गेम है वो मैंने खेले, तो मुझे लगता है कि टेक्नो स्पार्क 6 एयर में चूँकि ऑक्टा कोर प्रोसेसर नहीं है, क्वाड कोर प्रोसेसर है, लेकिन वो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करता है realme C11 से। तो मुझे लगता है कि परफॉर्मेंस के मामले में मैं यहाँ पे टेक्नो स्पार्क 6 एयर को थोड़ा सा बढ़िया कहूँगा। बाकी जो ये टेक्नो स्पार्क go 2020 है, तीनों में सबसे कम है इसका परफॉर्मेंस। अदरवाइज मतलब कि प्राइस भी इसकी बहुत कम है, साढ़े छः हज़ार रुपये के आसपास है। तो मुझे लगता है कि एक्सेप्टेबल लिमिट पे, मतलब अगर आप मल्टीमीडिया ऑप्शन के हिसाब से ले रहे हैं तो मुझे लगता है एक्सेप्टेबल लिमिट पे है। अब बात करते हैं दोस्तों कैमरा को लेके, तो कैमरा के मामले में टेक्नो स्पार्क 6 एयर में क्या है, ट्रिपल कैमरा मिल जाता है रियर साइड में, तो तेरह मेगापिक्सल, दो मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल। वहीं realme C11 में डुअल कैमरा मिलता है और टेक्नो स्पार्क go 2020 में भी डुअल कैमरा मिलता है। फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है फ्रंट कैमरा टेक्नो के दोनों मॉडल में। realme C11 के मिलता है 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। तो realme C11 का जो कैमरा का परफॉर्मेंस है, मैंने एक्चुअल में आप देख सकते हैं सैंपल, मुझे लगता है कि जो रियर साइड का जो मेन कैमरा है वही थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बाकी कोई कैमरे की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। वहीं टेक्नो स्पार्क 6 एयर का परफॉर्मेंस मैंने देखा, आप देख सकते हैं उसका बहुत बढ़िया है रियर साइड का जो परफॉर्मेंस है। माइक्रो लेंस भी इसका ठीक ठाक है और डेप्थ लेंस भी ठीक ठाक मैं कहूँगा। फ्रंट का जो कैमरा है मतलब आउटस्टैंडिंग तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन एक्सेप्टेबल लिमिट पे सेम ऐसे ही है टेक्नो स्पार्क गो का, चूँकि लेंस सेम है फ्रंट का भी और रियर का भी, बस उसके अंदर में एक लेंस कम है। तो अदरवाइज दोनों का जो कैमरा की क्वालिटी है बिल्कुल सेम है। Realme C11 के अंदर में कैमरा परफॉर्मेंस के मामले में कहूँगा कि जो रियर साइड में जो मेन कैमरा है वही बेटर है, बाकी तो कोई ख़ास नहीं लगा मुझे।
लेकिन इसके अंदर में एक सबसे खास बात है टेक्नो स्पार्क 6 एयर के अंदर में कि फ्रंट में डुअल फ्लैश दे रखा है, यानी रात में मतलब अगर आप वीडियो बनाते हैं या आप फोटोग्राफ लेते हैं सेल्फी, तो आपको बहुत अच्छी मिल जाएगी लाइट। लेकिन मैं ये कहूँगा कि बिल्कुल स्टूडियो लाइट तो नहीं है, लेकिन नॉर्मल लाइट मिल जाती है आपको। तो कैमरा के मामले में मैं कहूँगा टेक्नो स्पार्क 6 एयर थोड़ा सा बेटर है तीनों फ़ोन के अंदर में। अब बात करते हैं बैटरी को लेके, तो बैटरी के मामले में मतलब तीनों फ़ोन को मैं अच्छा कहूँगा इस प्राइस रेंज में। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है टेक्नो स्पार्क go 2020 में, realme C11 में भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और इसके अंदर में सिक्स थाउजेंड मिल जाता है टेक्नो स्पार्क 6 एयर के अंदर। तीनों फ़ोन के अंदर में माइक्रो यूएसबी का स्लॉट दे रखा है, तो इसलिए क्या होता है कि चार्जिंग फुल होने में बहुत टाइम लगता है। मतलब मैंने देखा है कि नॉर्मली ढाई से तीन घंटा लग जाते हैं। टेक्नो स्पार्क 6 एयर में खास करके ज़्यादा मतलब समय लगता है, चूँकि उसकी बैटरी बहुत बड़ी है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है, तो उसको बैटरी चार्ज होने में बहुत समय लगता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि एक बार फुल चार्ज होने के बाद आराम से डेढ़ से दो दिन बिल्कुल आराम से चल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। बाकी realme C11 का भी बैटरी परफॉर्मेंस है मैं बहुत अच्छा कहूँगा, और गो 2020 का भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, मतलब आराम से डेढ़ दिन चल जाएगा। टेक्नो स्पार्क 6 एयर में फ़ायदा यह है कि मतलब दो दिन भी चल सकता है, अगर आप बहुत ज़्यादा कोई गेम ना खेल रहा हो तो आपको मतलब दो दिन तो बिल्कुल बड़े आराम से बैकअप मिल जाता है। बाकी दोस्त realme C11 और टेक्नो स्पार्क 6 एयर में करीब एक महीने से यूज़ कर रहा हूँ, और tecno spark go 2020 अभी पिछले वीक ही आया मेरे पास। तो तीनों फ़ोन को मैंने बहुत प्रॉपरली चेक किया और मुझे लगा कि Entry Level का smartphone है और मतलब जिसका बजट भी टाइट हो और जिसके पास बिल्कुल मतलब सात आठ हज़ार रुपये का जो प्राइस रेंज है वो फ़ोन लेना चाहता है, मुझे लगा है कि ये तीनों फ़ोन अपने अपनी जगह पे अच्छे हैं। और अगर डिज़ाइन की बात करेंगे, अगर आपको लगेगा कि हाथों में लेने के बाद कौन सा फ़ोन बढ़िया लगेगा जिसमें प्राउड फीलिंग हो, थोड़ा सा अच्छा डिज़ाइन लुक भी हो, तो मैं कहूँगा realme C11 लेना चाहिए। लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में मैं कहूँगा तीनों फ़ोन में सबसे कम है। अदरवाइज़ पेपर पे देखेंगे तो लगेगा आपको कि realme C11 की जो प्रोसेसर है वो ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर आप मुझसे कहेंगे कि इस तीनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, तो मैं कहूँगा टेक्नो स्पार्क 6 एयर लेना चाहिए। Seven thousand nine hundred ninety nine इसकी प्राइस है, दो जी बी का रैम है, thirty two G B ROM है। अगर थोड़ा सा आपको रैम थोड़ा ज़्यादा चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए, दो की जगह तीन जी बी चाहिए, तो इसका एक और मॉडल आ चुका है, वो आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे यानी पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा देने के बाद मिल जाता है। तो मुझे लगता है कि टेक्नो स्पार्क 6 एयर आपको लेना चाहिए इस Entry Level smartphone के रेंज में। तो मुझे लगता है कि realme C11 के अगर आप फ़ैन हैं तो आप ले सकते हैं। और tecno spark go 2020 के बारे में कहूँगा कि अगर साढ़े छः हज़ार रुपये एग्जैक्ट आपके पास उतने ही पैसे हैं और उससे ज़्यादा पैसे आप खर्च बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, तो you can definitely go with Tecno Spark Go 2020। क्योंकि क्या है कि साढ़े छः हज़ार रुपये के रेंज के हिसाब से मैं कहूँगा कि अब तक का मुझे सबसे अच्छा फ़ोन लगा। वैसे एक फ़ोन और है Samsung Galaxy M zero one core, लेकिन I don't know उसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं।
जो tecno spark go 2020 के अंदर है। बाकी दोस्त मैं ये कहूँगा कि अगर आपको फ़ोन लेना है इस प्राइस रेंज में तो थोड़ा सा और रिसर्च कीजिए, जो कंपनियों के वेबसाइट है वहाँ पे जाइए, वहाँ पे जाने के बाद पूरे फ़ोन के बारे में डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और सारी चीज़ें आप कंपैरेटिव खुद कीजिए, कंपेरिजन खुद बनाइए और उसके बाद डिसीजन खुद लीजिए। वैसे जहाँ तक मैंने तीनों देखा है, तीनों फ़ोन के अंदर में, तो मुझे tecno spark 6 air better लगा, मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे अच्छा लगा। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं लेता हूँ विदा, अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ स्टे हैप्पी, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।